आप लोग किया है किस
दलगत कोई बात बोलेंगे। एक मिनट प्लीज।
आप साइलेंट हो जाइए।
IMA Bihar राज्य शाखा नालंदा मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल पटना के वरीय प्राध्यापक सह अधीक्षक, हाँ सही बात, डॉक्टर विनोद कुमार सिंह के नियम विरुद्ध अकारण एवं अव्यवहारिक निलंबन की घोर भर्त्सना करता है। डॉक्टर विनोद कुमार सिंह ने कोरोना जैसी जानलेवा बीमारी के दौर में अभूतपूर्व साहस एवं समर्पण का परिचय देते हुए अपनी भूमिका निभाई है, जिसकी प्रशंसा राज्य सरकार एवं बिहार की जनता से भी मिली है। अधीक्षक के दायित्व के साथ साथ उन्होंने शिशु रोग विभाग में भी अभूतपूर्व सेवा प्रदान किया है। वर्तमान डेंगू महामारी में भी उनका कार्य उपलब्ध सुविधाओं के अंतर्गत सराहनीय था। फिर भी सरकार अपने कमियों को छिपाने के लिए एक विद्वान, एक ईमानदार एवं कर्तव्यनिष्ठ चिकित्सक को बिना उनका पक्ष जाने निलंबित कर दिया है। प्राध्यापक स्तर के पदाधिकारी को नियमानुसार बिना मुख्यमंत्री के सहमति के निलंबन नहीं किया जा सकता तथा इस संबंध में कोई अधिसूचना निकालने का अधिकार विशेष कार्य पदाधिकारी को नहीं है। इस प्रकार यह निलंबन आदेश गैरकानूनी है। हाल ही में IMA Bihar राज्य चिकित्सक सेवा संघ, बिहार स्वास्थ्य सेवा संघ, राज्य के जूनियर डॉक्टर एवं इंटर्न चिकित्सकों को मनोबल को तोड़ने के लिए सरकार द्वारा कई कार्रवाइयाँ की गई है, जिसका गंभीर परिणाम बिहार की स्वास्थ्य सेवा को भुगतना पड़ सकता है। IMA Bihar माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी से आग्रह करता है कि वे वरीय प्राध्यापक डॉक्टर विनोद कुमार सिंह के निलंबन को अविलंब निरस्त करने की कृपा करें। नालंदा मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल के अधीक्षक का कार्यभार किसे दिया जाए, यह सरकार के अधिकार क्षेत्र में है। हम सरकार से न्याय की अपेक्षा करते हैं और न्याय पाने के लिए हम हर संभव संघर्ष करेंगे। यदि विनोद कुमार सिंह इस बिंदु पर न्यायालय जाते हैं तो IMA Bihar उन्हें पूर्ण समर्थन देगा।
व्यवस्था सरकार को देखना है। एक तो आप जो है सरकार एडहॉक रूप में काम कर रही है, सुपरिटेंडेंट का फुल टाइम जॉब है। आप किसी को मन करता है उठा करके एडहॉक के रूप में आप सुपरिटेंडेंट बना देते हैं। वो अपना विभाग का काम करे या सुपरिटेंडेंट का काम करे। आप क्यों नहीं परमानेंट सुपरिटेंडेंट बनाते हैं, उसको पावर क्यों नहीं देते हैं? आज जो प्रॉब्लम जो खड़ा होता है उसका मेन रीजन जो है स्वास्थ्य विभाग है। आप जो है जो सस्पेंशन की बात आ रही है, क्लास 1 अफसर का सस्पेंशन आप नहीं कर सकते हैं जब तक से आप उससे सो कॉज पूछे। एक क्लास 1 अफसर को आप सस्पेंड, कोई एक आप चपरासी को तो सस्पेंड करिए नहीं सकते हैं बिना सो कॉज पूछे।
आप एक क्लास 1 अफसर को आप जो है सस्पेंड कर देते हैं बिना शो काज पूछे। आप क्यों सस्पेंड कर रहे हैं? आप उसको क्या पावर दिए हुए हैं? वो आपको एडिशनल वर्क कर रहा है, उसका मेन वर्क जो है अपना विभाग का विभागाध्यक्ष है, और उसके एडिशनल वर्क में क्यों एडिशनल वर्क दिए हुए हैं? क्यों नहीं परमानेंट सुपरिटेंडेंट आप देते हैं? क्यों एडहॉक में बेसिस में आप काम चला रहे हैं मेडिकल कॉलेज में? इतने मेडिकल कॉलेज में जितने सुपरिटेंडेंट हैं, जितने प्रिंसिपल हैं, सब एडहॉक के रूप में काम कर रहे हैं। क्यों करा रहे हैं? आपकी व्यवस्था आपकी खराब है। आप क्यों नहीं इस व्यवस्था को सुधारना चाहते हैं? क्योंकि आप नहीं चाहते हैं कि सुधार हो, बिहार की जनता का सेवा मिल सके, अच्छी सेवा मिल सके। क्योंकि आप कमी है, आप डॉक्टर तो है नहीं। एक जहाँ 10 पोस्ट है वहाँ पर 6 खाली है। क्यों खाली रखे हुए हैं? एक डॉक्टर के ऊपर 4 डॉक्टर का बोझा पड़ा हुआ है। आप क्यों करना चाहते हैं? एक प्रोफेसर है, वो अपना प्रोफेसर का काम करेगा, उस पर एडिशनल आपने डाल दिया सुपरिटेंडेंट का काम। क्यों डाल रहे हैं उन पर? आपको सबको व्यवस्थित रूप में करिए। व्यवस्था सुके व्यवस्था जो है सरकार का काम देखना है, सरकार काम नहीं देख रही है व्यवस्थित रूप में। रोज जो है इनको चार्ज है उनको दे दिया, क्यों दे रहे हो भाई? वो परमानेंट क्यों नहीं पोस्ट करते हो? परमानेंट सुपरिटेंडेंट पोस्ट करो, परमानेंट डिप्टी सुपरिटेंडेंट पोस्ट करो, जो कि जो अस्पताल का प्रबंधन का काम देखे वो आपका काम करे। यह काम एडहॉक के रूप में जो काम चल रहा है, बिहार सरकार चला रही है, यह नहीं चलना चाहिए। आप जब आप जनता की सेवा की बात है, जितना पद है उतने डॉक्टर को बहाल करो, उनका ड्यूटी लो, वो काम न करे तो बात करे। आप जो है आप बहाली कर नहीं रहे हैं, जो है उसी को आप जो है इधर का माल उधर, उधर का माल उधर करके आप छोड़ दे रहे हैं। तो ऐसे।
इसमें एकदम सरकार का दोष है। सभी राज्य में जितने भी मेडिकल कॉलेज हैं उसमें कार्यकारी व्यवस्था में सुपरिटेंडेंट और प्रिंसिपल है, कार्यकारी व्यवस्था में चल रहा है। हमको नहीं है कि फलाना को बनाइए, आप जो कार्यकारी व्यवस्था में उन्हीं को परमानेंट बना दीजिए। और ये विनोद कुमार सिंह कार्यकारी व्यवस्था के तहत अपना काम, मतलब पेडियाट्रिक्स का काम देखते हुए सुपरिटेंडेंट का काम करेंगे, इसी तरह की चिट्ठी है। इसी तरह अदर मेडिकल कॉलेज में भी इसी तरह जितना प्रिंसिपल और सुपरिटेंडेंट का इसी तरह व्यवस्था किया गया है। तो एक आदमी अपना ही काम करने में इतना अधिक उसका समय लग जाता है। और जहाँ तक सवाल है इनका ये सुपरिटेंडेंट का, तो उन्होंने कौन ऐसी गलती किया और किया कि आप डायरेक्ट उनको सस्पेंड कर दीजिए। एक तो इनका सस्पेंशन होगा तो as a head of department paediatrics होगा, लेकिन आपने सुपरिटेंडेंट के पद से उनको कर दिया जो कि कार्यकारी व्यवस्था में है। इसलिए उनको बहुत होता तो उनको बैक कर देते, आपको नहीं अच्छा लग रहा है तो आप उनको बैक कर देते अपने पेरेंट पोस्ट पर और बाकी किसी दूसरे को बनाते। एक ही बार आप सस्पेंड किए तो उधर भी तो काम है, उधर भी काम किए, इधर भी काम किए। तो ये सरकार जो है रोज़ डॉक्टर गाली सुनता है, जूनियर डॉक्टर गाली सुनता है कि दवा नहीं है, ये नहीं है। बताइए, BSF को मार रहे हैं लाठी से, वो भी झंडा पर मार रहे हैं लाठी से ये, और कई दिनों से अंत में उनको दूसरे जगह हटा दिया। ये transfer is not a punishment, ट्रांसफ़र जो है कोई पनिशमेंट नहीं हुआ।
उनसे बहुत वरिष्ठ पदाधिकारी हैं, इनका स्तर बहुत ऊंचा है।
आज हम यहाँ हैं, कल वहाँ हैं। और ये डॉक्टरों के साथ हमेशा सरकार सोचती है कि हम डॉक्टर को सस्पेंड कर देंगे और इसके बाद जनता खुश हो जाएगी। अरे उप मुख्यमंत्री जी, आप आए थे PMCH में भी, उस समय भी आपने जो कुव्यवस्था देखी, जो इमरजेंसी एक PMCH में चल रहा है, जो नया बना वो ठीक से चल रहा है। टाटा वार्ड में तो ये हम लोग रोज़ देखते हैं कि इसी तरह से व्यवस्था है कि आदमी आ नहीं सकता है, गेट पर पूरा जाम रहता है, मरीज 500-500 600-600 मरीज।
एक मिनट कहना चाहेंगे।